How to fix Jio network problem in any Realme series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि Jio Network Problem आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे लोग जो है इस डिवाइस को यूज़ करने के बाद यहाँ पे Jio Network का प्रॉब्लम आ रहा है। लेकिन दोस्तों मुझे यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, ठीक है। मैं जियो सिम यूज़ करता हूँ और जियो का ही नेटवर्क यूज़ करता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। तो आपको भी क्या करना चाहिए, कैसे यूज़ करना चाहिए, मैं आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें जो है वो सजेस्ट कर देता हूँ ताकि आपको भी प्रॉब्लम ना हो। अगर प्रॉब्लम आते हैं Jio Network में तो आपको किस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करना है मैं आपको वो भी बताऊँगा, ठीक है। वीडियो को आप पूरा देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, फिक्स हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क प्रॉब्लम जो है उसको फिक्स करने के लिए आप सबसे पहले तो अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर दीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद अपना जो फ्लाइट मोड है उसको ऑन कीजिए, ठीक है। फ्लाइट मोड ऑन करने के बाद करीब एक मिनट वेट कीजिए, उसके बाद फ्लाइट मोड को ऑफ कर दीजिए और उसके बाद चेक करके देखिए आपका नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस उससे काम ना बने तो अपने सिम कार्ड को इजेक्ट करके उसको अच्छे से एक बार इंसर्ट करके देखिए, ठीक है। उसके बाद भी दोस्तों आपका जो नेटवर्क प्रॉब्लम है यहाँ पर काफ़ी हद तक फिक्स हो जाएगा, तो आप वो भी ट्राई करके देखिए। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो पाते तो आपको सेटिंग पर जाना है, SIM card and mobile network को ओपन करना है, अपना जियो सिम को ओपन कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, कैरियर मोड पे जाना है और इस बटन को ऑफ कर देना है। इस बटन को ऑफ करके आपको चेक करना है कि नेटवर्क आपका आ रहा है या नहीं आ रहा है जियो का, ठीक है। तो आपको जाके वहीं पर ये सेटिंग सेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। इस बटन को जैसे आप बंद करोगे आपको मैनुअल नेटवर्क मिलेगा। मैनुअल नेटवर्क पर जाके आप Jio Network को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद जाके आपका नेटवर्क इम्प्रूवमेंट हो जाएगा और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर आपको नेटवर्क का इशू आते हैं तो आप यहाँ पर ये भी कर सकते हैं, नेटवर्क सिम को एक बार डिसेबल कर दीजिए, ठीक है। यहाँ ऊपर में आप देख सकते हैं नंबर वन पे वहाँ पर लिखा हुआ है इनेबल, तो उसको एक बार डिसेबल करके दोबारा से इनेबल करके देखिए, नेटवर्क का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप नेटवर्क प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर पे, ठीक है। अगर आपको Jio Network Problem है तो इस तरीके से आप फिक्स कीजिएगा। बाय एनी चांस मान लीजिए आपने जितना पॉसिबल सॉल्यूशन है वो कर दिया, फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो ज़्यादातर क्या होता है हम सॉफ्टवेयर अपडेट करना छोड़ देते हैं, ठीक है। अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं रहेगा तो नेटवर्क जो है वो किसी का भी हो प्रॉब्लम करेगा। तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ जाना है सेटिंग पर, सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करना है और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आप देखोगे कि Jio Network या फिर कोई भी नेटवर्क काफ़ी इंप्रूव हो चुका है आपके फ़ोन पे। तो इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर जियो कस्टमर केयर उनको भी कॉल करके पूछ सकते हैं कि आपके एरिया में नेटवर्क इतना ज़्यादा ख़राब क्यों है, ठीक है। और जियो फाइबर वाले जब जियो फाइबर सेट करने आते हैं तो उनको आपको सेट करने देना है, क्योंकि दोस्तों अगर आ, वो लोग सेट नहीं करोगे तो नेटवर्क का काफ़ी ज़्यादा इशू रहते हैं, ठीक है। जो भी जियो टेलीकॉम वाले हैं वो Jio Network को इम्प्रूव करने के लिए वो जियो फाइबर वगैरह सेट करते हैं जगह जगह पर, ठीक है। तो जब वो सेट करते हैं तो वो करने दीजिए, तब जाके नेटवर्क प्रॉब्लम आपका जियो का सॉल्व होगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है तो आप हमें बता सकते हैं, ठीक है, comment करके बता सकते हैं या फिर Twitter पर। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.